हेलो फ्रेंड्स, कच्चे केले से आज हम बहुत ही कुरकुरे Chips बनाएंगे। तो ये देखिए, इसके लिए मैंने आधा किलो कच्चे केले लिए हैं। इनको बहुत अच्छे से धोकर पोंछ लेंगे और फिर किसी पीलर से इसको हम अच्छे से छील लेंगे। घर पर केले के Chips बनाना बहुत ही आसान है। तो बस अब इसको डायरेक्ट ही हम एक पानी के, पानी का बोल लेंगे, उसमें हम बहुत ही पतले पतले इसको काटते जाएंगे, क्योंकि ये बहुत जल्दी काला हो जाता है आलू की तरीके से, इसलिए इसको पानी में काटना बहुत ज़रूरी है। या फिर इसको हम डायरेक्ट तेल में भी काट के मतलब फ्राई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए स्पीड थोड़ी ज़्यादा चाहिए, तो इसलिए पहले इसमें हम पानी में डाल लेंगे। या फिर हम किसी जैसे जो ग्रेटर होते हैं उसमें जो Chips बनाने के लिए जो होता है साइड में, उससे भी हम इसके पतले पतले Chips बना सकते हैं, जो कि सभी एक साइज़ के बनते हैं। तो देखिए, मैंने दोनों ही तरीके से काट लिए हैं। अब पानी में थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसको बहुत ही हल्के हाथ से हम थोड़ा सा इसको वॉश कर लेंगे। बहुत ही आसान है इसको घर पर बनाना। और बस अब इसको पानी से निकाल के थोड़ा सा कपड़े से पोंछ लेंगे और फिर एक थाली में फैला के थोड़ी सी हल्दी हम इसमें मिला लेंगे। आपने देखा होगा कि जो मार्केट में केला Chips मिलते हैं थोड़े पीले होते हैं, या फिर हम तेल में भी थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं। और बस उनको अच्छे से एकदम गर्म तेल में हमें इसको डालना है। लो टू मीडियम नहीं, एकदम हाई फ्लेम पे जो हम तेल को खौलाते हैं वैसे हम इसको डालेंगे। और बस पहले हम इसको दो तीन मिनट ऐसे ही पकने देंगे, बिल्कुल भी हम इसमें कलछुल नहीं लगाएंगे। फिर जैसे ही इसके बबल्स जो सेटल हो जाएंगे उसके बाद हम इसको थोड़ा सा अलट पलट के सेक लेंगे। बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे Chips आप घर पर ही बना सकते हैं, वो भी बहुत जल्दी एकदम। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये एकदम फ्राई हो चुके हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इसको किसी भी छन्नी से निकाल लेंगे तेल से बाहर। और जितने भी Chips मैंने बना के रखे हैं सब इसी तरीके से हम फ्राई करके एक बोल में निकाल लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा हम नमक मिक्स करेंगे और बस इसको अच्छे से हल्के हाथों से हम मिला लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।